Hello students, welcome to Genius Mentors. बच्चों हम पढ़ रहे हैं class 10th science और class 10th science में हम चैप्टर क्या पढ़ रहे हैं, life processes. तो life processes चैप्टर में हम प्रीवियस लेक्चर में ही ये चैप्टर हमने शुरू किया है और हमने इसका ओवरव्यू जाना है कि ओवरऑल चैप्टर में आपको पढ़ना क्या है। तो बच्चों ओवरऑल चैप्टर में आपको क्या पढ़ना है, डिफरेंट life processes पढ़नी है जो आपकी बॉडी के अंदर होती हैं, जो ऑर्गेनिजम्स की बॉडी के अंदर होती हैं, ताकि उनकी लाइफ सस्टेन रह सके, ताकि वो लिविंग कहलाए जा सके। तो उस हिसाब से ये हमारा जो लाइफ प्रोसेस चैप्टर है इसमें हम डिफरेंट life processes पढ़ेंगे, यानी कि वो प्रोसेसेस जिसकी वजह से कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म लिविंग कहलाता है, तो वो life processes होती हैं। ठीक है, तो मैंने आपको बताया था बच्चों की डाइजेशन हो गया, रेस्पिरेशन, फिर ट्रांसपोर्टेशन, उसके बाद एक्सक्रीशन, इस तरह की बहुत सारी life processes होती हैं। तो उसी की हम पहले सिंपल डेफिनेशन पढ़ रहे थे, उसी को आगे फर्दर कंटिन्यू करेंगे बच्चों, और उसके बाद हम वन बाय वन इसी लाइफ, एक एक लाइफ प्रोसेस को डिटेल में पढ़ेंगे। यही हमारा चैप्टर है। ठीक है बच्चों, तो लास्ट लेक्चर में हमने थोड़ी सी ही हमारी डेफिनेशंस डिस्कस की थी। सबसे पहली जो डिस्कस की थी बच्चों वो देखो, और वो थी डाइजेशन। और डाइजेशन से रिलेटेड आप टॉपिक पढ़ोगे डाइजेस्टिव सिस्टम। तो डाइजेस्टिव सिस्टम हम ह्यूमन में पढ़ेंगे, अमीबा में भी पढ़ेंगे which is a single cell organism, और प्लांट में भी पढ़ेंगे कि वो अपना खाना कैसे बनाते हैं और खाते हैं, जो कि वो फोटोसिंथेसिस करते हैं। ये तो आप अपनी छोटी क्लासेस में भी पढ़ के आए हो कि जो प्लांट्स हैं वो तो फोटोसिंथेसिस करते हैं और फोटोसिंथेसिस करके ही वो अपना खाना खुद से प्रिपेयर कर लेते हैं। तो कैसे होती है फोटोसिंथेसिस, ये डिटेल में हमने पढ़ना है। डाइजेशन क्या होता है? डाइजेशन एक ऐसी प्रोसेस है इन विच क्या होता है, breakdown of food, breakdown होता है of complex food into simpler form. जो भी हम खाना खाते हैं, हम या कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म फूड खाता है, वो फूड होता है कॉम्प्लेक्स, उसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं। न्यूट्रिएंट्स का मतलब क्या होता है, पोषण तत्व, कंपोनेंट्स ऑफ फूड। जैसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं ना फूड में, तो न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं बच्चों, कंपोनेंट्स ऑफ फूड। जो आप खाना खाते हो उसके जो कंपोनेंट हैं, ठीक है, उसके अंदर जो चीज़ें प्रेजेंट हैं वो उसका, उसी को हम न्यूट्रिएंट्स कहेंगे। जैसे आपने फूड खाया, अब फूड में कार्बोहाइड्रेट भी होगा, फैट भी होगा, ठीक है, प्रोटीन भी हो सकता है, मिनरल्स भी हो सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें one by one component of food यानी कि न्यूट्रिएंट कहलाती है।
तो न्यूट्रिएंट की बात हमें समझ में आ गई। तो न्यूट्रिएंट में इतने सारे न्यूट्रिएंट होते हैं ना एक फूड में, तो इसलिए वो कॉम्प्लेक्स फूड होता है और उसे बिल्कुल सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट करना, ये प्रोसेस क्या कहलाती है बच्चों? डाइजेशन। जैसे ही आप उसे सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हो, उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस होती है बच्चों रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन में क्या होता है? ऑक्सीडेशन ऑफ फूड। फूड का ऑक्सीडेशन होना। फूड का ऑक्सीडेशन क्यों होगा? सो that release की जा सके energy and then store energy. जिस भी खाने का आपने ब्रेकडाउन किया है, जिस भी खाने का बच्चों आपने ब्रेकडाउन किया है, उस खाने का ब्रेकडाउन करने के बाद अब उससे क्या करवाया जाता है? एनर्जी रिलीज करवाई जाती है और उसी एनर्जी को स्टोर किया जाता है। ऑक्सीडेशन क्यों लिखा है यहाँ पे? क्योंकि ये होती है with the help of oxygen. कैसे होगी ये? With the help of oxygen food का ऑक्सीडेशन होगा और ऑक्सीडेशन होने के बाद एनर्जी रिलीज करवाई जाएगी। एनर्जी रिलीज के साथ साथ एनर्जी स्टोर भी की जाती है। ठीक है, इस प्रोसेस को हम रेस्पिरेशन बोलते हैं। ये दो प्रोसेसेस हम शॉर्ट पढ़ चुके हैं, इनकी डेफिनेशन मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताई थी। अब हमारी जो थर्ड लाइफ प्रोसेस है वो है कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। कंट्रोल का मतलब आप समझते हो कि किसी भी फंक्शन को रेगुलेट करना। ठीक है, अगर आपके पेरेंट्स आपको कंट्रोल करें तो कंट्रोल का मतलब है वो आपको डिसिप्लिन में रखेंगे। अब वो देखेंगे कि आप अच्छे समय पे पढ़ रहे हो कि नहीं, समय पे हर काम कर रहे हो कि नहीं, तो ये होता है कंट्रोल पॉजिटिव सेंस में। और कोऑर्डिनेशन का मतलब है किसी को एक एक बात बताना है, किसी को ये बताना कि उसे किस समय पे क्या करना है या उसका क्या फंक्शन है। तो इसी तरह से जैसे आपको पता है बच्चों, हमारी बॉडी में बहुत सारे ऑर्गन्स हैं, हमारी बॉडी में बहुत सारी life processes होती हैं। तो कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का मतलब है कि कोई ऐसा ऑर्गन, कोई बॉडी में ऐसा जो बाकी सभी ऑर्गन्स को कोऑर्डिनेट करे, बताए कि आपको क्या काम करना है और कितना करना है, कैसे करना है। ठीक है, तो उसे बोलते हैं कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। दूसरा, जो हमारे इन्वायरमेंट में, ठीक है, कुछ भी चेंज आता है, इन्वायरमेंट में कुछ भी चेंज आता है, उसके साथ साथ खुद में भी चेंज लाना भी कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में आता है। तो डेफिनेशन क्या होगी? The process in which help us the living organism to survive in the changing environment around them. आपके चारों तरफ जब इन्वायरमेंट चेंज हो रहा है, वातावरण चेंज हो रहा है, और उसके साथ साथ खुद में भी चेंज लाना, ये भी कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन कहलाता है। आपके आपके देखो बच्चों, अगर हमारे आसपास का इन्वायरमेंट चेंज हो रहा है और लेकिन हम चेंज नहीं हो पा रहे हैं, हमारे अंदर चेंज नहीं आ रहा उसके अकॉर्डिंग, तो बच्चों ये खतरे की निशानी होती है। इसमें लिविंग ऑर्गेनिज्म सर्वाइव करना उनका मुश्किल हो जाता है। किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म को अगर हर इन्वायरमेंट में सर्वाइव करना है तो जैसे जैसे इन्वायरमेंट चेंज होता है उसे भी चेंज होना पड़ेगा। अगर वो नहीं चेंज हो पाएगा, उसके अंदर चेंजेस नहीं आ पाएंगे, तो उसका जो सर्वाइवल है या उसका धरती पे रहना मुश्किल हो जाएगा और तब जो ऑर्गेनिजम्स हैं, स्पीशीज़ हैं, एक्सटिंक्ट होती हैं, यानी कि जो धरती से गायब हो जाती हैं। ठीक है ना। जैसे बच्चों आप ऐसे समझो कि मान लो कि टेम्परेचर जो है, टेम्परेचर जो है दो डिग्री सेल्सियस इंक्रीज हो गया, दो डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर इंक्रीज हो जाए तो उस हिसाब से अब जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वो लिविंग ऑर्गेनिजम्स क्या करेंगे, start adapting to this temperature. देखो दो डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ गया तो जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स है वो उस टेम्परेचर के अकॉर्डिंग खुद को अडेप्ट करना या खुद को चेंज करना शुरू कर देंगे। तो ये ज़रूरी है और ये बॉडी में ब्रेन बताता है। कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेट कौन करता है? Who is the control and coordinator in our body? Brain is the coordinator in our, हमारी बॉडी में कोऑर्डिनेटर कौन है? ब्रेन है। This is known as control and coordination. ठीक है बच्चों, इसी को हम क्या बोलेंगे? Control and coordination. तो इतना आपको समझना है कि कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में हम पूरा का पूरा हमारा चैप्टर ही है। ये इस चैप्टर में आप अच्छे से नहीं पढ़ोगे, ये पढ़ोगे आप कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन चैप्टर में, जिसमें हमने पढ़ना है control and coordination in humans, control and coordination in plants, क्योंकि प्लांट में भी कंट्रोल, ये बात सच है कि प्लांट में ब्रेन नहीं होता, बट स्टिल उनके अंदर हॉर्मोन्स होते हैं, जिस हॉर्मोन्स की वजह से प्लांट के अंदर कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन होता है। सिर्फ ज़रूरी नहीं है कि कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन ब्रेन ही करे, even plants do not have brain, right, but still they have control and coordination with the help of hormones. ठीक है, क्लियर हुआ इतना? Then आता है हमारा अगली लाइफ प्रोसेस जिसका नाम है मूवमेंट। अब मूवमेंट क्या होती है बच्चों? Process in which organism moves from one place to other. एक तो ये हो गया, ये तो आपने छोटी क्लासेस से पढ़ा है, एक जगह से दूसरी जगह मूव करना मूवमेंट कहलाता है, और ये मूवमेंट इस तरह की करते हैं एनिमल्स। ठीक है, एनिमल्स को ही हम देखते हैं including us, that we move from one place to another place, हम एक जगह से दूसरी जगह जा पाते हैं, ये एनिमल्स की है। पर क्या प्लांट खुद से ये चीज़ कर पाते हैं कि वो एक जगह से दूसरी जगह मूव कर लें? नहीं कर पाते।
तो क्या प्लांट्स लिविंग नहीं है? प्लांट्स भी लिविंग है। तो फिर वो मूवमेंट कैसी करते हैं? वो जिस जगह पर हैं उसी जगह पर होते हैं और उनके पार्ट्स मूव करते हैं, उनके पार्ट्स मूवमेंट शो करते हैं। तो इस तरह की मूवमेंट प्लांट्स में होती है। यानी कि process in which organism either, either का मतलब या तो क्या होगा, move from one place to other, या तो वो एक जगह से दूसरी जगह मूव करेंगे, और या फिर क्या होगा, move its body part while remaining at the same place. एक तो ये हो कि वो एक जगह से दूसरी जगह जाए, या दूसरा क्या होता है, खुद तो एक ही जगह रहते हैं, रिमेनिंग उसी प्लेस पर रहते हैं और उनके पार्ट्स मूव करते हैं, उनके पार्ट्स मूवमेंट शो करते हैं, इसे हम क्या बोलेंगे, मूवमेंट। तो इसमें से जो एनिमल्स हैं वो तो क्या करते हैं, move from place to place, एक जगह से दूसरी जगह जाते ही जाते हैं। और प्लांट्स क्या करते हैं, show movement at the same place by their parts. उनके जो पार्ट्स हैं वो उसी जगह रहेगा जिस जगह है, प्लांट तो उसी जगह रहेगा जिस जगह है, उसके पार्ट्स मूवमेंट शो करते हैं। इसे हम क्या कहलाएंगे, दोनों ही क्या हैं, मूवमेंट है। एक जगह से दूसरी जगह जाकर मूवमेंट शो करना जो प्लांट करते हैं वो भी मूवमेंट है, खुद एक ही जगह रहना और उसके पार्ट्स मूवमेंट शो करें तो ये भी है, ये प्लांट्स में होती है। दोनों तरह की प्रोसेसेस क्या कहलाती हैं बच्चों, मूवमेंट कहलाती हैं। Then आता है नेक्स्ट, वो है रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन, री मतलब दोबारा, प्रोडक्शन मतलब किसी चीज का प्रोडक्शन होना। तो यहाँ पर रिप्रोडक्शन का मतलब है कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म जब अपने जैसे अपने यंग वंस को पैदा करता है, अपने जैसे अपने बच्चों को पैदा करता है, इस प्रोसेस को हम रिप्रोडक्शन कहलाते हैं या कहते हैं। यानी कि the process of reproduction involve making of more organisms from the existing ones. Existing का मतलब है जो पहले हैं, अभी जो मौजूद है, प्रेजेंट है, उनसे और ज़्यादा ऑर्गेनिजम्स का पैदा होना रिप्रोडक्शन कहलाता है। ठीक है, so that organisms could live on this earth forever. ये क्यों कर रहे हैं? ताकि ऑर्गेनिजम्स हमारी धरती पर सदैव, फॉरएवर मतलब सदैव बने रहें, पैदा होते रहें। तो उस प्रोसेस को हम रिप्रोडक्शन कहते हैं। रिप्रोडक्शन एक ऐसी प्रोसेस है, कोई भी एग्जिस्टिंग ऑर्गेनिज्म रिप्रोडक्शन इसलिए करता है ताकि वो अपनी लिविंग, अपनी ऑर्गेनिजम्स की आगे जनरेशन बढ़ा सके, ठीक है, पीढ़ी बढ़ा सके, बच्चे पैदा हो सके। इस प्रोसेस को हम रिप्रोडक्शन कहते हैं। और बच्चों रिप्रोडक्शन भी दो तरह का होता है मेन, ये भी आप अलग से चैप्टर पढ़ोगे, how do organisms reproduce, इसी क्लास में, ठीक है ना। तो रिप्रोडक्शन भी बच्चों दो तरह का होता है, आप आगे पढ़ोगे, एक है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन and the second one is asexual reproduction. दो तरह के रिप्रोडक्शन पढ़ोगे बच्चों आप, सेक्सुअल एंड एसेक्सुअल। अब बच्चों एक छोटी सी बात तो इनके बारे में बनती है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में टू पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में वन पेरेंट इन्वॉल्व होता है। बस इतना सा याद करो अभी के लिए, क्योंकि पढ़ना तो है ही हमने, है ना। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में two parent involve, asexual reproduction में वन पेरेंट इन्वॉल्व, ठीक है। इतना आपको याद रखना है इस बारे में, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट देखो, अब बात करते हैं why we need energy, what is the need of the energy. आप ये सुनते हो कि हमें खाना खाना बहुत ज़रूरी है, क्यों? क्योंकि खाने से हमें एनर्जी मिलती है। तो सवाल आना चाहिए कि एनर्जी की ज़रूरत क्या है, ठीक है। We need energy to perform all the life processes that are that are that are occurring in our body. हमारी बॉडी में जितनी भी life processes होनी है, उन life processes को करवाने के लिए बच्चों हमें एनर्जी की ज़रूरत होती है और वो एनर्जी हमें फूड से मिलती है, ठीक है। So need of the energy, यानी कि एनर्जी की क्या ज़रूरत है, एनर्जी क्या होता है, the capacity to do work, the capacity to do work is called energy. Energy क्या होती है? हमारी क्षमता, कैपेबिलिटी मतलब, या कैपेसिटी या कैपेबिलिटी मतलब, आप इसमें कैपेबिलिटी ही लिखो। कैपेबिलिटी का मतलब होता है बच्चों क्षमता। किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की काम करने की क्षमता उसकी एनर्जी कहलाती है। अब एनर्जी की ज़रूरत क्यों है, ठीक है, एनर्जी की ज़रूरत क्यों है? All the living organisms need energy to perform various life processes and they get this energy from food. हमें एनर्जी की इसलिए ज़रूरत है ताकि हमारी बॉडी के अंदर जितनी भी life processes हो रही हैं वो हम बखूबी अच्छे तरीके से करवा पाएँ हमारी बॉडी से, और ये एनर्जी हमें फूड से मिलती है। फ्लूड, सॉरी फ्लूड नहीं, फूड। फूड क्या होता है? फूड एक तरह से ईंधन है, फ्यूल है। जैसे आप कार में, बस में देखते हो कि पेट्रोल, डीजल, सीएनजी जो भी है वो एज ए उनके फ्यूल काम करता है, उस वजह से वो चलते हैं। इसी तरह से फूड भी हमारे लिए क्या करता है, food is a kind of fuel. Fuel मतलब ईंधन।
ठीक है, फ्यूल हमारे लिए क्या करता है? ईंधन का काम करता है, जो क्या करता है? Which provide energy to all the living organisms. Food is a kind of fuel, ईंधन का काम करता है फूड, जो हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म को बच्चों एनर्जी देता है, ताकि उसकी बॉडी में हर प्रकार की life processes इजीली आराम से हो पाए। Food is the basic requirement, जो बिल्कुल बेसिक, बेसिक का मतलब क्या होता है बच्चों? बिल्कुल जो सिंप्लीफाइड हमें वो चाहिए ही चाहिए। तो फूड एक ऐसी बेसिक रिक्वायरमेंट है सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स की, और किस लिए? एनर्जी प्राप्त करने के लिए। ऑब्टेन मतलब प्राप्त करने के लिए। तो एनर्जी प्राप्त करने के लिए प्यारे बच्चों हमें किस चीज़ की ज़रूरत है? फूड की ज़रूरत है ही है, बेसिक रिक्वायरमेंट है वो हमारी, और उस एनर्जी से फिर हम हमारी life processes करेंगे। ठीक है, सो वही इवन जब आप सो रहे होते हो तब भी आपको एनर्जी की ज़रूरत है, क्योंकि क्या तब आपका दिल धड़कना बंद हो जाता है? नहीं बंद होता। अगर दिल धड़कना बंद हो जाए फिर तो इंसान परमानेंट ही सो जाए, है ना, मतलब उसकी डेथ हो जाए। इसका मतलब क्या है, इवन जब आप सो रहे होते हो तब भी आपको एनर्जी की ज़रूरत होती है, क्योंकि आपका हार्ट तो तब भी काम कर रहा होता है अच्छे से, उसे ब्लड पंप करना होता है पूरी बॉडी में, और वो आपके सोते समय भी होना ज़रूरी है। इसीलिए आपकी बॉडी हमेशा एनर्जेटिक होनी चाहिए बच्चों, अच्छा खाना खाना चाहिए, हेल्दी फूड लेना चाहिए, so that you are, you should be energetic all the time. आपको हर टाइम एनर्जेटिक रहना चाहिए, ठीक है, क्योंकि आपकी बॉडी जब जितनी एनर्जेटिक होगी उतना आप एक्टिव फील करोगे, और जितना एक्टिव फील करोगे उतना अच्छे तरीके से हर एक काम को मतलब मज़े से कर पाओगे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अच्छा फूड खाना है, so that you, you should be और you have to be energetic. आप एनर्जेटिक रहोगे तो हर काम अच्छे से कर पाओगे। इवन पढ़ाई भी तभी अच्छे से हो पाती है बच्चों जब इंसान एनर्जेटिक फील करे, वरना डल इंसान अच्छे से तो बच्चों पढ़ भी नहीं पाता, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट, वो है न्यूट्रिशन। तो न्यूट्रिशन क्या है? न्यूट्रिशन एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें आप खाने को पहले खाते हो, ठीक है, द इनटेकिंग, जैसे आप छोटी क्लासेस में पढ़ के आए हो बच्चों, वहाँ पे क्या होती है न्यूट्रिशन की डेफिनेशन, सिर्फ the process in which you intake food, और उस फूड को आप खाने के बाद यूटिलाइज करते हो, ठीक है। अब आप इसको न्यूट्री न्यूट्रिशन की सुनो पहले, न्यूट्रिशन की सिंपली भाषा में क्या हो सकती है definition? The process of taking food and utilize it is called nutrition. ये बच्चों बिल्कुल सिंपल है जो आप सिक्स सेवन्थ क्लास में पढ़ के आए हुए हो। और न्यूट्रिएंट्स क्या कहलाते हैं उसी हिसाब से, the components of food are called nutrients. ठीक है, ये बिल्कुल आपकी सिंपल भाषा में जो सिंपली आपको डेफिनेशन मैं बता रही हूँ वो है। न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं? कंपोनेंट ऑफ फूड। फूड के जो कंपोनेंट्स होते हैं उन्हें हम न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। जैसे कि एग्जांपल है कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स, प्रोटीन एटसेट्रा, और भी बहुत सारे हैं, आगे पढ़ेंगे वो। ठीक है, और वो प्रोसेस जिसमें पहले आप फूड को टेक यानी कि इनटेक करते हो, खाते हो, और फिर उसका इस्तेमाल करते हो, यूटिलाइज मतलब इस्तेमाल करते हो, उसका सदुपयोग करते हो, उस प्रोसेस को हम न्यूट्रिशन कहलाते हैं, कहते हैं। ठीक है, तो the process of taking food and utilize it is known as nutrition and the components of food are nutrients. लेकिन इसकी हम और भी अच्छी डेफिनेशन क्या पढ़ सकते हैं, तो न्यूट्रिशन की डेफिनेशन क्या है? The process of intake of nutrients. Nutrients का इनटेक करना यानी कि खाना। कैसे कैसे न्यूट्रिएंट, नाम लिख दो, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन, मिनरल्स, ठीक है, विटामिन्स, वाटर। तो ऑर्गेनिजम्स का इन सबको पहले लेना यानी कि खाना, and as well as its utilization by the organism. सिर्फ खाना खाना ही न्यूट्रिशन नहीं कहलाता, खाना खाना और फिर उसे यूटिलाइज करना, उसका इस्तेमाल करना ऑर्गेनिजम्स के द्वारा, वो न्यूट्रिशन कहलाता है। And what are nutrient? Nutrient वो सब्सटेंसेस हैं, वो पदार्थ हैं जो कोई भी ऑर्गेनिज्म अपनी सराउंडिंग से ऑब्टेन करता है, प्राप्त करता है। ठीक है, कंपोनेंट्स ऑफ फूड होते हैं ना, जो कि सराउंडिंग से मतलब अपने आसपास से कोई भी ऑर्गेनिज्म ऑब्टेन करता है, उसको यूज़ करता है ताकि उसे एनर्जी मिल सके और उसकी बॉडी के बाकी सारी चीज़ें, जैसे कि बाकी बॉडी कॉन्स्टिट्यूएंट मतलब बॉडी की कुछ चीज़ें बन सकें, जैसे सेल्स, टिश्यूज़, इन ये बन सकें, तो उन्हें हम न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। न्यूट्रिएंट्स होते हैं जैसे carbohydrates, fat, protein, vitamin, minerals, fibres, water, all are the nutrients which are essential for our body, right. तो न्यूट्रिएंट और न्यूट्रिशन की डेफिनेशन इस तरह से आपको याद करनी है, ये भी याद करनी है, समझनी है, याद तो क्या करनी है बच्चों, और ये वाली भी कर सकते हो। ये बच्चों अब आता है न्यूट्रिशन, तो यहाँ पर आपको देख रहे हो आप बहुत सारे आपको फ्रूट्स वेजिटेबल्स दिख रहे हैं। ये क्या हैं? बहुत सारे फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, नट्स हैं, ठीक है, जिनसे आपको क्या मिलता है? न्यूट्रिशन यानी कि पोषण मिलता है। और ये हैं बच्चों पोषण तत्व यानी कि न्यूट्रिएंट्स।
तो यहाँ लिखा है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, एक होता है कार्बोहाइड्रेट जो आपको रोटी से मिलता है, ब्रेड से मिलता है, तो मतलब बहुत सारी चीजें हैं जिससे कार्बोहाइड्रेट मिलेगा। Then fat है, फिर आता है मिनरल्स। मिनरल्स हमें ज़्यादातर फ्रूट्स वेजिटेबल से मिलते हैं। प्रोटीन, प्रोटीन आपको वेजिटेरियन नॉन वेजिटेरियन दोनों डिशेस से मिलते हैं। नॉन वेजिटेरियन डिशेस जैसे कि एग, मीट, चिकन, फिश, इन सबसे। और जो वेजिटेरियन उनमें आते हैं पल्सेस यानी कि दालें और कुछ हमारे नट्स, ठीक है, जैसे कि आलमंड हो गया, कैश्यू हो गया, इनसे। फिर आता है विटामिन्स, ये भी हमें फ्रूट्स एंड वेजिटेबल से मिलता है। और वाटर, वाटर तो आपको पता ही है, पानी पीने का भी एक न्यूट्रिएंट होता है, इसीलिए आप देखते हो बहुत सारी सब्जियों में, लगभग हर सब्जी में पानी डलता है। तो वो क्यों डलता है? क्योंकि water is also a nutrient. Water भी बच्चों एक न्यूट्रिएंट यानी कि पोषण तत्व है। Then आता है बच्चों मोड्स ऑफ न्यूट्रिशन। मोड मतलब क्या होता है? तरीका या मेथड। न्यूट्रिशन यानी कि पोषण लेने का, पोषण लेने का, फूड को इनटेक करने का, उसे यूज करने का भी बच्चों अलग-अलग तरीके होते हैं। उन अलग-अलग तरीके में से दो तरीके अहम हैं, जिसमें से फर्स्ट है autotrophic mode of nutrition and the second one is heterotrophic mode of nutrition. यानी कि mode of nutrition are the method of gathering. Gathering का मतलब क्या बच्चों? ऑब्टेन करना, प्राप्त करना, ऑब्टेनिंग भी लिख सकते हो, ठीक है। गैदरिंग या ऑब्टेनिंग, फूड को ऑब्टेन करना और उसे इस्तेमाल करना न्यूट्रिशन कहलाता है। दो तरह के मोड हैं न्यूट्रिशन के। First one is the autotrophic mode of nutrition and the second one is heterotrophic mode of nutrition. दोनों को वन बाय वन पढ़ने वाले हैं। आज हम करेंगे ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन और नेक्स्ट लेक्चर में हम हेटेरोट्रॉफिक को अच्छे से टाइप के साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो आज हमने क्या पढ़ना है? Autotrophic mode of nutrition. अब इसको तोड़ लो बच्चों, ऑटो और ट्रॉफिक, ठीक है। ऑटो का मतलब होता है बच्चों सेल्फ, खुद से, और न्यूट्रॉफिक का मतलब है यहाँ पे न्यूट्रिशन, जो खुद से खाना प्रिपेयर करें अपना, खुद से खाना प्रिपेयर करें, उन्हें हम ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन करने वाले ऑर्गेनिजम्स कहते हैं, यानी कि ऑटोट्रॉफ कहते हैं, ठीक है। यानी कि ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या है? The word auto means self, auto का मतलब तो है सेल्फ यानी कि खुद से, और ट्रॉफ का मतलब है न्यूट्रिशन, यानी कि autotrophic mode of nutrition means self nutrition, खुद से न्यूट्रिशन प्राप्त करना, खुद से ही खाना बनाना और उसको यूटिलाइज करना ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन कहलाता है। और जो ऑर्गेनिजम्स ये करते हैं उन्हें हम ऑटोट्रोफ्स बोलते हैं। सो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन क्या है? It is that mode of nutrition in which organism synthesize, synthesize मतलब खुद से खाना बना, सिंथेसाइज मतलब बनाना, तो synthesize their food by their own, जो क्या करें, सिंथेसाइज करें अपना खुद का खाना फ्रॉम सिंपल इनऑर्गेनिक कंपाउंड। वो सिंपल इनऑर्गेनिक कंपाउंड कौन से हैं बच्चों? जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, ठीक है, जो कि हमारी चारों तरफ सराउंडिंग में प्रेजेंट है, और उनसे अपना खाना बनाना in the presence of sunlight. किसकी प्रेजेंस में? सनलाइट। तो वो क्या कहलाता है? वो ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन कहलाता है। यानी कि ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन में क्या चीज यूज होगी, करते हैं जो, उनको हमने ऑटोट्रॉफ्स बोल दिया। अब ये ऑटोट्रॉफ्स क्या करते हैं? Simple inorganic material, simple inorganic material से अपना खाना खुद बना लेते हैं। सिंपल इनऑर्गेनिक मटेरियल से अपना खाना खुद बना लेते हैं। अब ये सिंपल इनऑर्गेनिक चीजें क्या हैं? First one is carbon dioxide, जिसे हम CO2 बोलेंगे, ठीक है। The second inorganic thing is water, जिसे हम H2O बोलेंगे। तीसरी चीज का इस्तेमाल होता है वो है सनलाइट। और चौथी चीज का जो इस्तेमाल होता है, होनी जरूरी है इनमें, वो है बच्चों क्लोरोफिल, ठीक है। अब आपके मन में सवाल आना चाहिए भी ये क्लोरोफिल क्या है, तो क्लोरोफिल के बारे में अभी आप इतना जानो, the green pigment, green pigment present in leaves of plants, ठीक है। ग्रीन पिगमेंट जो कि पत्तों में, प्लांट्स के पत्तों में प्रेजेंट होता है। क्या होता है chlorophyll? The green pigment present in leaves of plant, पत्तों के, पत्तों में जो ग्रीन पिगमेंट प्रेजेंट होता है क्लोरोफिल कहलाता है, ठीक है। और क्लोरोफिल भी होना जरूरी है ऑटोट्रोफ्स में। तो कहने का मतलब है कार्बन डाइऑक्साइड का इस्तेमाल होगा, वाटर का इस्तेमाल होगा, सनलाइट का इस्तेमाल होगा और क्लोरोफिल होनी चाहिए। इन चारों चीज़ों की वजह से जो अपना खाना स्वयं बना पाते हैं ग्लूकोज की फॉर्म में, वो ऑटोट्रोफ्स कहलाते हैं, ऑटोट्रोफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन करते हैं, ठीक है। ऑटोट्रोफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन में पता चला ना कि क्या क्या चीज़ें चाहिए, तो ये सिंपल चार चीज़ें चाहिए होती हैं जो आपको याद करनी है। तो ग्रीन पिगमेंट, क्लोरोफिल क्या कहलाता है? Green pigment. अब ऑटोट्रॉफ्स में बच्चों आप देखो, ध्यान से देखो, यहाँ पर वो चारों चीजें आपको देखने को मिल रही हैं। यहाँ पे लिखा है ये लाइट, तो सनलाइट होगी फर्स्ट। दूसरा क्या चाहिए? कार्बन डाइऑक्साइड, तो CO2 होगी सेकंड। थर्ड लिखा है वाटर, तो ये होगी थर्ड, H2O third. और चौथा ये आपको ग्रीन कलर दिख रहा है, ये है क्लोरोफिल, पत्ते का हरा रंग दिख रहा है क्लोरोफिल की वजह से। So light is the first, chlorophyll second, water third और कार्बन डाइऑक्साइड फोर्थ। तो चार चीजें होगी। अब इन चार चीजों की वजह से बना क्या?
खाना बना कार्बोहाइड्रेट की फॉर्म में, और वो भी बना किस फॉर्म में? ग्लूकोज की फॉर्म में। ग्लूकोज इज अ कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। ग्लूकोज की फॉर्म में तो खाना बना और साथ में ऑक्सीजन रिलीज होगी बच्चों, ये फायदा हो गया, साथ में ऑक्सीजन रिलीज हो गई। यानी कि आपको ये याद रखना है कि जब ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन वाले ऑर्गेनिज्म खाना बनाते हैं ना ग्लूकोज की फॉर्म में, तो साथ में ऑक्सीजन रिलीज होती है एज अ एंड प्रोडक्ट, फायदे की चीज के तौर पे ऑक्सीजन रिलीज होती है। कर लोगे याद? यानी कि ऑटोट्रॉफ क्या है बच्चों? वो ऑर्गेनिजम्स जो अपना खाना खुद बनाते हैं from carbon dioxide, water, sunlight, chlorophyll, इन सब का इस्तेमाल करके बच्चों जो खुद खाना बनाते हैं ऑटोट्रॉफ कहलाते हैं। ऑटोट्रॉफ कंटेन यानी कि उसके अंदर होता है, क्या होता है? ग्रीन पिगमेंट होता है, जिसे क्या बोलेंगे? क्लोरोफिल। विदाउट क्लोरोफिल बच्चों कोई अपना खाना नहीं बना सकता, कीप इट इन माइंड। हर प्लांट में जिनके अंदर क्लोरोफिल यानी कि ग्रीन पिगमेंट होगा वही ऑटोट्रॉफ्स कहला सकते हैं, वही ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन कर सकते हैं, क्योंकि इससे वो सनलाइट को कैप्चर करते हैं। देखो यहाँ से ये है ना, ये ये हरा रंग है इसका, इसी वजह से ये सनलाइट को कैप्चर कर पा रहा है, पकड़ पा रहा है और खाना बना पा रहा है। अगर इसका हरा रंग नहीं होता, ये ग्रीन पिगमेंट इसके अंदर प्रेजेंट नहीं होता ना बच्चों, तो ये सूरज की रोशनी को पकड़ ही नहीं पाता और खाना बना ही नहीं पाता। So chlorophyll is very very important for autotrophs, ताकि वो अपना खुद से खाना बना सकें, ठीक है। और ये ऑटोट्रॉफ्स में ग्रीन प्लांट भी आते हैं और एक ये साइनोबैक्टीरिया भी आता है, विच इज अ बैक्टीरिया। और ये साइनोबैक्टीरिया भी क्या करता है? फोटोसिंथेसिस ही करता है। आई होप आपको बच्चों ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आप इसी तरह से अपना पूरा टेंथ की हर एक सब्जेक्ट्स को अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर ये लेक्चर अच्छा लगे तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so so much.